LionelMessi की शानदार फ्री किक ने एमएलएस क्लब के साथ फुटबॉल लेजेंड के डेब्यू में InterMiami को जीत दिलाई। हाल की यादों में सबसे बड़ी अमेरिकी खेल में से एक, शुक्रवार उम्मीदों पर खरा उतरा। Messi Messi ने दूसरे हाफ के स्टॉपेज समय में अपना ट्रेडमार्क फ्री किक स्कोर किया, जिससे InterMiami ने दोनों टीमों के लिए लीग कप ओपनर में क्रूज अजुल को टू वन से हरा दिया। गोल से पहले भी Messi के हर टच के साथ स्वागत किया गया था और जब वह 67वें मिनट में क्रूज अजुल के रक्षकों को धूल में उड़ाते हुए एक डाइम में बदल गया, तो भीड़ की दहाड़ ने अगले दरवाजे फोर्ट लॉडरडेल कार्यकारी हवाई अड्डे से प्रस्थान करने वाले किसी भी छोटे जेट को डुबो दिया होगा। ऑफकोर्स Messi से जलने वाले इस ओर इशारा करेंगे कि Messi ने खेल के दौरान बैक ट्रैकिंग में बहुत कम दिलचस्पी दिखाई और क्रूज अजुल ने मेक्सिको इंटरनेशनल ओरियल एंटुना के माध्यम से अपना टाइंग गोल तब किया जब Messi मैदान पर थे, लेकिन इनमें से कोई भी मायने नहीं रखता था। लीग्स कप में मियामी का अंतिम ग्रुप गेम मंगलवार को फोर्ट लॉडरडेल में अटलांटा यूनाइटेड के खिलाफ होगा, जिसमें क्रूज अजुल पांच दिन बाद अटलांटा का दौरा करेगा। नॉकआउट चरण, जिसमें मियामी इस जीत के बाद एक पैर जमा चुका है, टू अगस्त से शुरू होगा। इस चैंपियनशिप में सिर्फ तीन टीमें कॉन्काकाफ चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई करेगी, लेकिन इस तरह की शुरुआत के बाद Messi की नज़र अपने नए घर में चांदी के बर्तन के पहले टुकड़े पर हो सकती है। Messi जैसा दुनिया में कोई नहीं, ये वो हर बार बताता है। आप अपने कमेंट्स में बताएं आपको कैसा लगा। Messi का डेब्यू मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी। प्लीज़ लिखे, शेयर, सब्सक्राइब करें।